राम राम किसान भाईयो मैं रविन तुमर आप देख रहे हैं एक किसान नीज यूटूब चैनल किसान भाईयो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप मेंते की जड़की ववाई कराने जा रहे हैं या आप पौदे की रुपाई कराने जा रहे हैं तो आप इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कौन सी दवा हम रुपाई के दूसरे या तीसरे दिन लगाएं जिससे हमारे जो मेंतिक फसल में खर्फमारों का जवाब देखने को नहीं मिले तो आज की वीडियो में हम उस दवा के बारे में बात करने वाले हैं बहे हैं मार्केट में किस-किस कंपनी की मिल जाएगी ये बात करने वाले हैं परंतों से पहले जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हुए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं क्योंकि आने वाले समय में भी इस चैनल के मादिहां हम सेमन्दिख कर देए वीडियो समय-समय पर हम लाते रहें हूं तो अमारोट के सब्सक्रीन को ट्रॉप होग्ता अगर हमारे वाँसाओ ग्रूप अगर हमारी टेली ग्रॉप में जोड़ना चाहते हैं आप आते हैं, अपने माईंट टॉपिक पर कि हम अपनी मेंते की जड़ की बवाई, अगर हमने कर रखी है, पादी की रुपाई अगर हमने कर रखी है, और दूसरे या तीसरे दिन हो चुका है, तो हमें अपने मेंते की फसल में, पैंडा मैंतें 30% EC, दबा को अगर आप, इस के करान जो हमारे मेंधे की फसल में और हमारे पोडे में Jacob के में एक खर्थवारों का जमाब होने नहीं देती आप इस दवा को पेंडा मेंतिन 30% इसी दवा को एक लीटर पर एकड के अनुसार अगर दूसरे आद्दे दिन मेंधे की जड़ की ववाई के बाद या रुपाई के बाद पौदे की इस्प्रिक रूप में प्रियोग कर देते हैं तो ये बहतरीन तरीके से हमारी महिंते की पसल में खरतवारों को जमने से रोकने का काम करती है तो किसानवाई इस दवा का आप उपयोग अपनी महिंते की पसल में पौदे की में आपको टाटा रेलीज कंपनी की टाटा पनीडा नाम से मिल जाएगी और धानुका कंपनी की भी मिल जाएगी और भी विभिन कंपनीयों की यह आपको मार्केट में मिल जाएगी आपके यहां जिस कंपनी की अच्छी कंपनी की पैंडा मैथन 30% इसी दवा मिले उसे एक ल लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें और इसी तरह से आप मैंते की क्रॉप से सम्बंदे समय समय पर जानकारी मेरे चैनल के माद्यम से जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल को subscribe वह स्थे करें तो फिर मेरत्ता नई वीडियो में नई टोपक साथ तब तक्रीद है निवाद